बिहार में हाल में हुए 5 दिन के legislature assembly के winter session ने ऐसा बहुत ही कुछ disclose किया है जिसे सुनकर पूरे देश में तहलका मच गया है। शायद आप समझ गए होंगे कि यहां हम बात CM नितीश कुमार के द्वारा reservation की limit को 50% से बढ़ा कर 65% करने की ही कर रहे हैं। अब आप सोचेंगे कि इसमें ऐसा क्या था कि पूरे देश में हंगामा मच गया है। तो आपको बता दे कि सुप्रीम कोर्ट ने एक 9 Judge Bench की famous judgment के त्रू, that is, इंदरा सुहानी वर्सेस Union of India 1992 में 50% reservation पर cap लगा दिया था। इस cap से सुप्रीम कोर्ट का मतलब है कि 50% के ऊपर कोई भी स्टीट या सेंटर reservation नहीं दे सकती है। पर इसके बावजूत, CM नितिश कुमार ने ये reservation percentage extend करने का सोचा है और इससे जुड़े laws भी assembly में पेश कर दिये हैं। हाला कि आपको बता दे कि CM नितिश कुमार ने सुप्रीम कोट के इस cap का ध्यान रखा है और इससे जुड़े सेंटर से एक मांग की है। सकता है या नहीं। इसी के साथ साथ हम ये भी discuss करेंगे कि आए दिन नितिश कुमार ने और कौन से वादे बिहार के लोगों को किये हैं। जिन्हें नहीं पता उनको बता दे कि 9th schedule of constitution में वैसे central और state laws listed है जिन्हें कोट्स में challenge नहीं किया जा सकता है। मतलब दियार immune to legal challenges। हालकि इसी बात का विरोध करते हुए भारतिय जनता पार्टी हीडर और राजसभा MP शुशील कुमार मोदी ने RGT और GDU दोनों पर निशाना भी साधा है कि आए दिन उन्होंने बिहार को बरबाद कर दिया है और अंत में जाकर सारी बातों का दोश union पर डाल रही है कि उ और ऐसा सुप्रीम कोट ने भी कई judgments की थ्रू कहा है क्या है वो judgments हम आगे देखेंगे पर इन सबसे पहले एक नजर इस बात पर डालना बेहत जरूरी है कि reservation का ये मामला शुरू कहां से हुआ तो जैसा कि आपको पता है ये पूरी कहानी शुरू होती है बिहार कास सर्वे से इसकी चर्शा करना हमारे लिए ज़्यादा जरूरी है और क्यों इसने हमारे देश में इतने खलबली पैदा कर दी थी तो आपको बता दे कि इस सर्वे इतना वाइरल इसलिए भी हुआ है क्योंकि कहा जा रहा था कि एक census है और ना की सर्वे जिसे करने का अधिकार एक प्हेड किया है और कहा है कि एविडेंस के बेसिस पर ये एक census नहीं है दो ऑक्तोबर को पब्लिश हुआ बिहार का सर्वे ने लोगों के बीच हरानी पैदा कर दी थी अकॉर्डिंग तु दा डेटा रिलीजड दे स्टीट्स टोटल पॉपुलेशन स्टूट अट अलिटल ओवर 13.07 करोड जिसमें से एक्स्ट्रीमली बैकवर्ड क्लासे थिर्टी सिक्स परसेंट के साथ सबसे लाजिस शोशल सेग्मेंट है और उनके जस्ट पीछे अधर ब पॉपुलेशन के साथ साथ एकनॉमिक और लिटरिसी रेट्स की भी सर्वे को हाइलाइट किया है और आप सुनके दंग रहे जाएंगे कि बिहार के 94 लाग फैमिलीज इस राज्य में 6,000 महीने से कम कमाते हैं शायद आए दिन इसलिए भी बिहार को वन अव दो मोस्ट नहीं है उन्हें 1.20 लाक रुपे दिये जाएंगे इसी के साथ एक हैरान करने वाली डिमांड में सीम नितीश कुमार ने यूनियन से बिहार को एक स्पेशल स्टीटस देने की मांग की है और वही इस बात पर भी जोड दिया है कि वे इस स्टीटस की मांग पिछले कितने ही सालों से करते आए है और बीजेपी उन्हें चला कर इग्नोर कर रही है इस पॉइंट पर शुशील मोदी ने बीजेपी को डिफेंट करते हुए कहा है कि उन्हें बिहार को स्पेशल स्टीटस देने में कोई दिक्कत नहीं है पर जब किसी भी स्टेट के लिए ऐसा प्रोव पर निशाना साते हुए कहा इस जस्ट तो शिफ्ट रिस्पॉंसिबिलिटी दोस वह रूर्ट बिहार सिंस इंडिपेंडेंस विल आफ तो टीक दर रिस्पॉंसिबिलिटी फॉर थे स्टीट फाइंस इसल्फ इसल्फ नुदे इंटोस आजीडी लीडर लालू प्रसाद व प्रिवेंटे स्टीटेस तो बिहार वन इट वस पॉसिबल एंटीजस्वी यादव शूट फॉर्स आस्क इस फादर वाई ही दिट सो ये तो बात हो गई बिहार के स्टीटेस की और अब बिसकस करते हैं कि क्या 9th schedule में amended laws डालने से सुप्रीम कोट में इसके against cases file हो सकते है य नहीं दो नहीं नहीं दो अमेंटेस कुमार ने इन दो अमेंटेस को मार ने इसलिए रखने को कहा था ताकि वे जुडिशन रिव्यू से बच सके क्योंकि सुप्रीम कोट ने 50% reservation पर cap लगाया है ये schedule Constitution First Amendment Act 1951 द्वारा add किया गया था which was created by Article 31B of the Indian Constitution which states none of the acts placed in the 9th schedule shall become word on the ground that they violate rights under Part 3 and no judicial review is possible हालकि जो बात कई लोगों को मालूम नहीं है वो ये है कि सुप्रीम कोट ने अपने पिछले कुछ जज्जमेंट से इस judicial review वाले point में बात ने add की है that even laws under the 9th schedule would be open to scrutiny if they violated fundamental rights or the basic structure of the Constitution ये points mainly koilo versus state of Tamil Nadu and others case 2007 जोके 9th schedule case के नाम से भी काफी famous है में सुप्रीम कोट द्वारा कही गई थी जिसमें 9th judge bench ने अपना ये important सैसरा सुनाया था इस case में सुप्रीम कोट ने ये कहा था कि कोई भी laws 24th April 1973 के आने के बाद Article 14, 19 और 21 के तहत चेक किये जाएंगे कि वे Indian Constitution से compatible है या नहीं In addition, the court upheld its previous rulings and declared that any act can be challenged and is open to scrutiny by the judiciary if it is not in consonance with the basic structure of the Constitution और इसी point का सहारा लेकर, Shushil Modi ने Nitish Kumar पर उंगलिया उठाई थी और लोगों को misleet करने पर बोला था and cited the Supreme Court order by the Constitution bench presided by Justice Y.K. Sabarwal A law that abrogates or abridges rights guaranteed by Part 3 of the Constitution may violate the basic structure doctrine or it may not if former is the consequence of the law whether by amendment of any particle of Part 3 or by any insertion in the 9th schedule such law will have to be invalidated In exercise of judicial review power of the court Shushil Modi ने CM Nitish द्वारा गरीबों को ही promise करना कि वे उन्हें लाख रुपे देंगे पर भी आश्चरे जताया और कहा कि इतने पैसे वे लाएंगे कहां से और हर चीज के लिए अंत में सेंटर को ही ब्लेम करेंगे इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए और इस new segment से जुड़े रहने के लिए की falling law chakra